दोस्तों, आपने बहुत बार देखा होगा जब आप एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में ब्लूटूथ कनेक्ट करते हैं तो आपको वहाँ पे पासवर्ड के लिए पूछते हैं। तो आपको समझ ही नहीं आता कि मेरे को यहाँ पे क्या पासवर्ड डालना चाहिए जिससे कि ब्लूटूथ की यहाँ पे कनेक्ट हो सके। तो आज की इस वीडियो में आप यही जानेंगे कि अगर आप Bluetooth Connect Karte Samay आपसे पासवर्ड पूछा जाए तो आपको क्या पासवर्ड डालना चाहिए। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे एक टच मोबाइल है और एक यहाँ पे कीपैड मोबाइल है। अगर आप इस कीपैड मोबाइल के बारे में तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। इस मोबाइल की अनबॉक्सिंग वीडियो आपको जरूर देखनी चाहिए। इस मोबाइल के फीचर आप जानकर दंग रह जाएंगे। सबसे कमाल का फीचर इस मोबाइल का यह है कि आप कॉल पर आवाज़ बदलकर बात कर सकते हैं। अगर आप इस मोबाइल की पूरी डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं, वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। सबसे पहले हम यहाँ पे टच मोबाइल में यहाँ पे ब्लूटूथ को ऑन कर लेते हैं। इस मोबाइल में मैंने यहाँ पे ब्लूटूथ ऑन कर दिया। तो यहाँ पे मैं कीपैड मोबाइल में भी ब्लूटूथ ऑन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे भी ब्लूटूथ ऑन हो चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे इस मोबाइल का भी नेम यहाँ पे आ चुका है। हम यहाँ पे टच मोबाइल से इस मोबाइल को यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस डिवाइस का नेम यहाँ पे आ चुका है। तो मैं इस डिवाइस के नेम पर यहाँ पे क्लिक करता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे सामने यहाँ पे पासवर्ड के लिए पूछा जाएगा। तो दिक्कत तो यहीं पर आ जाती है कि हमें यहाँ पे क्या पासवर्ड डालना चाहिए चाहिए जिससे इस मोबाइल के साथ ये ब्लूटूथ यहाँ पे कनेक्ट हो सके। तो यूजुअली इसका पासवर्ड यहाँ पे फोर टाइम जीरो या फिर यहाँ पे वन टू थ्री फोर यहाँ पे इसका पासवर्ड होगा। अगर इसका पासवर्ड ये भी ना हो तो अपनी मर्जी से कोई भी फोर डिजिट का यहाँ पे पिन क्रिएट कर लेना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे चार बार सात टाइप कर देता हूँ, वन टू थ्री फोर। इसके बाद मैं यहाँ पे ओके पर क्लिक करता हूँ। तो आप यहाँ पे देखना कीपैड मोबाइल में भी मोबाइल में भी यहाँ पे पासवर्ड डालने का ऑप्शन आ चुका है और आपको कीपैड मोबाइल में भी उसी पासवर्ड को यहाँ पे डालना है जो अभी आपने इस मोबाइल में यहाँ पे सेट किया था। तो मैंने इस मोबाइल में यहाँ पे सात को चार बार यहाँ पे टाइप किया था। तो मैं यहाँ पे इस मोबाइल में सात को चार बार टाइप कर लेता हूँ, वन टू थ्री फोर। इसके बाद मैं यहाँ पे ओके पर क्लिक करता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ब्लूटूथ यहाँ पे कनेक्ट हो चुकी है। तो अगर आपसे Bluetooth Connect Karte Samay आपसे पासवर्ड पूछा जाए तो आपको सबसे पहले फोर टाइम जीरो डाल के देखना है, फिर भी ना हो तो आपको वन टू थ्री फोर आपको पासवर्ड डाल के देखना है। अगर उसके बाद भी ना हो तो आपको अपनी मर्जी से कोई भी फोर डिजिट का पासवर्ड वहाँ पे डाल देना है। उसके बाद वही पासवर्ड आपको दूसरे मोबाइल में डालना है। हो सकता है आपके मोबाइल में सिक्स डिजिट पिन सेट करने का ऑप्शन आ जाए, तो आपको अपने मोबाइल के हिसाब से आपको देख लेना कि आपके वहाँ पे क्या मैसेज शो कर रहा है। जो मैसेज आपको शो कर रहा है उसी के अनुसार आपको वहाँ पे पिन सेट करना है। तो उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगी। तो वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।